Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 22 रहने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 22 है जो कि आपका chemistry का है और आपका Bsc 2nd semester की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। जितने भी आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सभी हम यहाँ पर एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं। आज हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है। और अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही पास में लगे बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और सभी वीडियो आप तक सबसे पहले आपको सभी वीडियो मिल जाए, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 22 की। कह रहा है संघनन बहुलीकरण से आप क्या समझते हैं, ठीक है। संघनन बहुलीकरण क्या होता है ये बताना है। इनका एकलक, एकलक मतलब मोनोमर, ठीक है, जो आपके छोटे छोटे अणु होते हैं मिलकर एक बड़ा अणु बना देते हैं, तो उसी एक अणु को कहते हैं मोनोमर या एकलक कहते हैं, ठीक है। तो कह रहा है एकलक, एकलक द्वारा किस प्रकार निर्माण करोगे एवं इसके इनके उपयोग लिखिए। तो आपको क्या बताना है कि आपका जो संघनन बहुलीकरण होता है वो क्या होता है, इनका एकलक द्वारा निर्माण कैसे होता है और क्या बताना है, इनके यूज बताने हैं आपको, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर कह रहा है संघनन, संघनन, संघनन। तो संघनन क्या होता है, अगर आपने क्या करा, मान लो क्या ले लिया हमने, जल ले लिया, ठीक है, इसको कर दिया हमने हीट, ठीक। हीट करने पर क्या बन जाएगा ये जलवाष्प। इसको दोबारा से आपको ठंडा करना है, क्या करना है, इसको ठंडा करके फिर ये क्या बन जाएगा, दोबारा से ये आपका जल बना लेगा। तो जलवाष्प का दोबारा ठंडा करके, जलवाष्प को दोबारा ठंडा करके जल की फॉर्म में कन्वर्ट करना या जल बनाना क्या कहलाता है आपका, संघनन कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाएगा, संघनन कहलाएगा। तो इसी प्रकार से क्या होगा, बहुलीकरण होगा। बहुत सारे एकलक मिलेंगे और एक बड़े अणु का निर्माण करेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे, बहुलीकरण कहेंगे। जो प्रोडक्ट बनेगा वो आपका बहुलक हो जाएगा, लेकिन विधि कौन सी होगी आपकी, संघनन बहुलीकरण पढ़ना है, ठीक। वह बहुलीकरण जिसमें दो या दो से अधिक प्रकार के एकलक क्रिया करके, एकलक आपके अभी जाना था मोनोमर जिसे कहते हैं, मोनोमर, ठीक है, मोनोमर क्रिया करके एक छोटा अणु निष्कासित करते हैं। अब इनमें क्या होगा, ये आपस में क्रिया करेंगे एकलक, लेकिन एक छोटा अणु निकलेगा, ये क्या हो सकता है, और एक आपका बड़ा अणु बनता है। तो इसमें कितने बनेंगे आपके, दो प्रोडक्ट बनेंगे, एक छोटा अणु और एक आपका बड़ा अणु बनेगा। कह रहे हैं बहुलीकरण संघनन कहलाता है, और क्या कहलाता है, इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं बहुलीकरण संघनन, ठीक है। छोटा अणु आपका H2O हो सकता है, ठीक है, अल्कोहल हो सकता है, तो ये आपके छोटे अणु हो सकते हैं। प्लस साथ में क्या रहेगा आपका, कोई भी पॉलीमर रहेगा, कोई भी आपका एक पॉलीमर रहेगा, ठीक है।
तो यहाँ पर देखो एक मॉलिक्यूल आपका ये है, दूसरा मॉलिक्यूल आपका ये है। तो यहाँ पर दो मॉलिक्यूल ले लिए जो आपस में क्या करेंगे, अभिक्रिया करेंगे, संघनन होगा इनका दोनों का आपस में, और क्या बन जाएगा आपका एक प्रोडक्ट बन जाएगा, ठीक है। तो ये जो आपका है इसमें कितने हैं, कितने आपके कार्बन है, छः कार्बन है, ठीक है, ठीक है, यानी कि छः बार आपका मेथिल ग्रुप लगा हुआ है और दो बार क्या है आपका N H two, N H two. तो क्या नाम क्या हो जाएगा इसका, हेक्सा मिथाइलिन डाइएमीन, हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन इसका नाम जो है हो जाएगा, ठीक है। ये जो आपका दूसरा है इसका नाम क्या हो जाएगा, इसमें कितने कार्बन है भाई, चार कार्बन, ये पाँच छः, छः कार्बन है। तो छः कार्बन, छः कार्बन के लिए हम क्या लगाते हैं, हेक्सा लगाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मेथेन ग्रुप लगे हुए हैं, मिथाइल लगे हुए हैं, वो कितने आपके चार ही लगे हुए हैं, ठीक है। और चार के लिए हम क्या पढ़ते हैं, ब्यूट पढ़ते हैं। तो क्या हो जाएगा, ब्यूटेन डाइओइक एसिड, या इसी को हम कहते हैं एडिपिक एसिड। क्या कहते हैं, एडिपिक एसिड। तो ध्यान रहेगा ब्यूटेन डाइओइक एसिड, ये आपका हो जाएगा एडिपिक एसिड। अब ये जब आपस में रिएक्शन करेंगे तो क्या कोई छोटा अणु जो आपका वाटर हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है, ये निकल जाएगा और ये मिलकर एक बड़ा अणु बना लेंगे, ठीक है। अब मान लो यहाँ से आपका क्या निकल गया, इसका आप ओ OH ले लो और इसका एक हाइड्रोजन, तो ये आपका एच टू बाहर निकल जाएगा, बाकी आपका ये एन एच इससे जाके लग जाएगा, ठीक है, एन एच और सी ओ, तो बन जाएगा N H two C H two का whole six, N H C O और सी एच टू का होल फोर आ गया सी डबल ओ एच। तो ये जो आपका बनेगा ये क्या होगा, एक आपका बहुलक होगा, पॉलीमर होगा। विधि कौन सी आपकी, संघनन, ठीक है, क्या है, संघनन बहुलीकरण, ठीक है। तो संघनन प्रक्रिया द्वारा इसको, इसका फॉर्मेशन हो रहा है। तो ये आपका हो जाएगा नायलॉन सिक्स सिक्स, यानी कि ये प्रक्रिया आपकी पुनरावृत्ति होती रहेगी, ये आपकी आगे तक चलती रहेगी, ठीक है। और मॉलिक्यूल आएगा वो इधर से जुड़ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ से आपका एच टू निकल जाएगा। तो इस तरह से ये क्रिया आपकी आगे तक चलती रहेगी। और इसका नाम क्या है, नायलॉन सिक्स सिक्स। तो ये सिक्स सिक्स, तो छः कार्बन आपके इसमें हैं और छः कार्बन आपके इसमें हैं, चार कार्बन यहाँ पर, पाँच और एक छः, तो इसलिए सिक्स और सिक्स, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, नायलॉन सिक्स सिक्स हो जाएगा। ये कह रहा है यह एक बहुपदीय संघनन है, कैसा है, मल्टी स्टेप संग, स्टेज संघनन है, ठीक है, जिसका प्रत्येक पद पहले पद से भिन्न अभिक्रिया से बना होता है। प्रत्येक पद क्या होगा, प्रत्येक पद पहले वाले पद से भिन्न अभिक्रिया द्वारा बना होता है। तो मान लो इसका प्रत्येक पद दोनों अलग अलग पद हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, पहले वाले से क्रिया करेगा। अब ये बन गया, अब इसमें जो दूसरा आएगा, मान लो क्या आ गया आपका, ये दूसरा आएगा, ये भी अपने पहले वाले से क्रिया बनेगा। अब जो बन जाएगा उसमें दूसरा आएगा, वो भी अपने पहले वाले से क्रिया करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका फॉर्मेशन हो रहा है। कह रहा है इस प्रकार की क्रिया दो या दो से अधिक प्रकार के एकलकों के मध्य संघनन क्रिया के द्वारा होती है। तो ये जो क्रिया होती है आपके किन के बीच में होगी, दो या दो से अधिक प्रकार के, ठीक है, दो या दो से अधिक प्रकार के मोनोमर के बीच में संघनन क्रिया से जो है इसका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इसमें ये ध्यान रखना है कि दो या दो से अधिक प्रकार के आपके एकलक या मोनोमर होंगे। कह रहा है जिनमें प्राय दो या दो से अधिक भिन्न क्रियात्मक समूह होते हैं। अब जो आपके फंक्शनल ग्रुप होंगे, क्रियात्मक समूह होंगे, यानी कि जो क्रिया करेंगे वो कितने होंगे आपके, कह रहा है दो या दो से अधिक, ठीक है, दो भी हो सकते हैं आपके, तीन भी हो सकते हैं जो कि क्रिया करेंगे, ठीक है। कह रहा साथ ही संघनन क्रिया के दौरान सरल अणु जैसे आपका जल हो गया, अल्कोहल हो गया, अमोनिया हो गया आदि का निष्कासन होता है। अब ये जो संघनन क्रिया होगी इसमें अब क्या देखा था हमने, देखा था कि छोटे अणु का निर्माण, जो छोटा अणु आपका क्या होगा, छोटा अणु आपका जल हो सकता है, ठीक है, क्या हो सकता है आपका जल हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है और अमोनिया एन एच थ्री, इनका क्या होता है, निष्कासन होता है, ये बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। क्योंकि इस अभिक्रिया में कोई श्रृंखला अभिक्रिया स्थापित नहीं होती है, क्या होता है इसमें कोई श्रृंखला अभिक्रिया स्थापित नहीं होती है, ठीक है, इसलिए इस बहुलीकरण में केवल कुछ ही संघनन होते हैं, ठीक है, इसमें बहुत कम ही संघनन देखने को मिलते हैं, ऐसा नहीं है बहुत बड़ी चैन बन जाए, ठीक है, कुछ ही संघनन इसमें आपको देखने को मिलते हैं। कह रहा है इस बहुलीकरण में अणु की श्रृंखला में वृद्धि विभिन्न चरणों में होती है, अलग अलग चरणों में इसके, इसका जो अणु है बहुलीकरण में जो एक अणु बनता है आपका, बड़ा अणु बनता है, उसकी वृद्धि कैसी होती है, विभिन्न चरणों में होती है, ठीक है, अलग अलग स्टेजेस में होती है, इसलिए इसे चरण वृद्धि बहुलीकरण के नाम से भी जानते हैं। क्या कहते हैं, चरण वृद्धि बहुलीकरण के नाम से भी इसको जानते हैं, किसको, संघनन बहुलीकरण को, ठीक है, याद रहेगा। तो इसको किस नाम से जानते हैं, चरण वृद्धि बहुलीकरण के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें जो आपकी श्रृंखला वृद्धि होगी वो कैसे होगी, भिन्न चरणों में होगी, अलग अलग स्टेजेस में होगी, ठीक है। संघनन बहुलीकरण में प्रत्येक संघनन क्रिया में एक छोटा अणु निष्कासित होता है, ठीक है, क्या होता है इसमें एक छोटा अणु निकलता है, जो आपका क्या हो सकता है, जल हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है और अमोनिया आपका हो सकता है, ठीक है, ये आपका निकलेगा, ठीक है, संघनन बहुलीकरण में। इसलिए बहुलक का अणुसूत्र एकलक के अणुसूत्र का गुणक नहीं होता है। जब भी उसमें से कोई एक एक्स्ट्रा पदार्थ निकल जाएगा तो जो आपका मूल पदार्थ होगा उसके संरचना में या उसके अणुभार में कुछ ना कुछ कमी हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगी, कुछ ना कुछ कमी हो जाएगी। इसलिए कह रहा है, इसलिए बहुलक का जो अणुसूत्र मिलेगा वो एकलक के अणुसूत्र का गुणक नहीं होता है, ठीक है। ये लाइन आपको ध्यान रखना है। क्या होता है, एकलक जो आपने एकलक लिए थे, मोनोमर लिए थे, ठीक है, रिएक्शन होने से पहले। अभी हमने क्या लिया था ऊपर, एडिपिक एसिड लिया था और क्या लिया था, हेक्सामिथाइल, हेक्सामिथाइलिन डायमीन। इन दोनों को रिएक्शन करवाने पर क्या हुआ था, एच टू आपका बाहर निकल गया था। तो एक मॉलिक्यूल से क्या हुआ था, OH निकला था, दूसरे से क्या निकला था आपका हाइड्रोजन। तो इसमें क्या हो गया, एक में क्या कम हो गया आपका OH, दूसरे में क्या कम हो गया आपका H। तो वही है कि आपका जो बहुलक का अणुसूत्र होगा वो एकलक के अणुसूत्र का गुणक नहीं होगा, ठीक है, उनके गुणक के समान नहीं होगा। कह रहा है नायलॉन, नायलॉन सिक्स सिक्स जो संघनन बहुलक है, इसका निर्माण एडिपिक एसिड और हेक्सामिथिलीन, हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन से होता है। अभी हमने देखा था ऊपर जो आपका नायलॉन सिक्स सिक्स है उसका निर्माण किससे हो रहा था, किससे बन रहा था वो, एक था आपके पास हेक्सामिथाइलिन डाइमीन, दूसरा क्या था आपके पास एडिपिक एसिड था। तो यहाँ से आपका एच टू बाहर निकल रहा था और क्या बन रहा था आपका नायलॉन सिक्स सिक्स बन रहा था, ठीक है। कह रहा संघनन बहुलकों के प्रत्येक संघनन क्रिया में एक छोटा अणु निष्कासित होता है, होता है, ठीक है। हम जानते हैं अभी क्या निकला था आपका जल, वो आपका क्या हो सकता है, दूसरा आपका अल्कोहल हो सकता है और आपका अमोनिया हो सकता है। इसलिए बहुलक का अणुसूत्र एकलक के अणुसूत्र का गुणक नहीं होता है, ठीक है। ये ऊपर जैसा लिखा है वैसा ही दोबारा लिख दिया, हो सकता है डबल लाइन रिपीट हो गई हो। नायलॉन सिक्स कामा सिक्स जो कि एक आपका बहुलक है, इसका निर्माण एडिपिक अम्ल और हेक्सामिथिलीन, हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन से होता है। सेम ऊपर लिखा है, सेम ऐसा ही आपका नीचे लिख गया, ठीक है। ये लाइन आपकी रिपीट हो गई है। कह रहा जो आपका नायलॉन होता है, क्या होता है नायलॉन, जो कि एक आपका संघनन बहुलक है, इसका निर्माण किससे होता है आपका एडिपिक एसिड और किससे होता है हेक्सामिथाइलिन, हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन से होता है। संघनन बहुलकों के प्रमुख उदाहरण नायलॉन, टेरिलॉन, बैकेलाइट, ये सभी आपके क्या हैं, संघनन बहुलकों के उदाहरण हैं, ठीक, याद रहेगा नायलॉन, टेरिलॉन और बैकेलाइट, नायलॉन, टेरिलॉन और बैकेलाइट, ये आपको याद रखना है। नायलॉन, टेरिलीन और आपका बैकेलाइट। कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, निर्माण एवं उपयोग, ठीक है, सामान्य संघनन बहुलक का निर्माण और उनका उपयोग। कुछ बहुलक यहाँ पर दे रखे हैं जिनका निर्माण कैसे होता है और उनका उपयोग क्या होता है, तो ये इसमें दे रखे हैं कुछ, तो इनको आपको याद रखना है। क्रम संख्या क्या होगा, एकलक। इधर क्या दे रखे हैं, इस लाइन में जो आपके होंगे वो क्या होंगे, आपके मोनोमर होंगे। क्या होंगे, मोनोमर, ठीक है, यानी कि एकलक होंगे। यही आपस में मिलके जो बनाएंगे आपको वो इधर बनेगा, ठीक है, बहुलक। क्या बनेगा आपका, ये बनेगा बहुलक, ठीक है, पॉलीमर, ये आपका बनेगा, ठीक है, प्रोडक्ट।
और इसके साथ में आपका जो बनेगा वो निष्कासित अणु होगा। ये क्या होगा, कोई छोटा अणु होगा जो निकल रहा होगा यहाँ से, ठीक है। तो ये क्या होगा आपका इसके साथ वाला प्रोडक्ट, ठीक है, तो इसको को प्रोडक्ट कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, उपयोग। अब इनके सबके उपयोग क्या क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो कह रहा है हेक्सामेथिलीन डायमीन प्लस आपका क्या है, एडिपिक एसिड। जब ये दोनों मिलते हैं हेक्सामेथिलीन डायमीन और आपका एडिपिक एसिड, जब ये दोनों मिलते हैं तो क्या बनता है, अभी हमने देखा था कि एच टू ओ बाहर निकलता है और क्या बनता है, नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स। क्या बनता है, नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स, और साथ ही आपका एच टू ओ बाहर निकल जाता है। यूज किया इनके हौजरी, फैब्रिक और रस्सी। हौजरी, फैब्रिक और रस्सी बनाने में नायलॉन सिक्स कॉमा सिक्स का सिक्स सिक्स का यूज किया जाता है। सेकंड कह रहा है एथिलीन ग्लाइकॉल। क्या होगा आपका, एथिलीन ग्लाइकॉल के साथ में क्या होगा दूसरा आपका प्लस डाईमेथिल टरथैलेट। क्या होगा, डाईमेथिल टरथैलेट। इसको पीछे हमने पढ़ा है, ठीक है, टरथैलेट क्या होता है। जब ये दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं या इनका संघनन होता है तो आपका क्या बनता है, टेरिलीन बनता है। क्या बनता है आपका, टेरिलीन, जिसे डेक्रॉन कहते हैं। टेरिलीन या डेक्रॉन का निर्माण कब होता है, एथिलीन ग्लाइकॉल या डाइमेथिल टरथैलेट से होता है। और इसमें निकलने वाला अणु क्या होता है आपका, कोई एल्कोहल होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या है आपका, मेथिल एल्कोहल है, तो निकलने वाला अणु क्या होगा आपका, एल्कोहल होगा। और इसका यूज क्या है, फैब्रिक में इसका उपयोग किया जाता है, किसका, टेरिलीन का। नेक्स्ट थर्ड की अगर हम बात करें तो कह रहा है मैलिक एनहाइड्राइड। क्या होगा आपका, एक मैलिक एनहाइड्राइड होगा, साथ में क्या होगा आपका, मैथिलीन ग्लाइकॉल। तो मैलिक एनहाइड्राइड और मैथिलीन ग्लाइकॉल जब आपस में रिएक्शन करते हैं या इनका संघनन होता है तो आपका बनता है एल्किल प्लास्टिक। क्या बनता है आपका, एल्किल प्लास्टिक बनता है। और साथ ही निकलने वाला अणु क्या रहता है इसमें, एच टू ओ। ये कैसा होता है आपका, निष्कासित अणु होता है जो निकलता है, ठीक है, इसके बनने के दौरान। ये कैसा उपयोग क्या होता है इसका, अधेसिव, सीमेंट और गलीचे। अधेसिव मतलब कि आपका कोई चिपचिपा पदार्थ, या हम कह सकते हैं कि गोंद के समान, चिपचिपा या गोंद के समान, ठीक है, इस तरह का विलयन बनाने में इसका योग किया, उपयोग किया जाता है। फोर्थ ये है आपका फोर्थ, फॉर्मेल्डिहाइड प्लस यूरिया। क्या आ गया आपके पास, फॉर्मेल्डिहाइड और यूरिया। जब ये दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं, ये दोनों क्या है, मोनोमर है भाई, ये भी अपना एक लक है और ये भी अपना एक लक है, तो ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, बहुलक बनाते हैं।
तो ये बहुलक आपका क्या होगा, ठीक है, क्या होगा आपका यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन। क्या बनेगा, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन। ये पीछे पिछले वीडियो में हमने पढ़े थे यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन का फॉर्मेशन कैसे होता है। साथ में निकलने वाला प्रोडक्ट क्या होगा आपका, निकलने वाला मॉलिक्यूल कौन सा होगा आपका, एच टू ओ होगा, ठीक है, क्या होगा, एच टू ओ होगा। और इनका उपयोग क्या होगा, एडहेसिव खिलौने और रबर, ठीक है, एडहेसिव, ठीक है, किसी पदार्थ को चिपचिपा बनाना या गोंद के समान जो आपका विलयन होता है उस तरह का इससे हम विलयन बना सकते हैं। जैसे आपके कलर होते हैं, रंग होते हैं, पेंट होते हैं, तो कुछ आपके कैसे आते हैं, चिपचिपे आते हैं, ठीक है, ऐसा लगता है जैसे उसमें आपका फेविकोल लगा हुआ है, तो वो क्या करता है, इसी का काम होता है, ठीक है, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन ये क्या करता है, उसको एडहेसिव कर देता है, ठीक है, कुछ चिपचिपा या गाढ़ा कर देता है। फिफ्थ अगर हम बात करें तो कह रहा है एथिलीन ग्लाइकॉल प्लस आपका क्या होगा, ethylene di isocyanate, ethylene glycol और एथिलीन डाई आइसोसाइनेट, इन दोनों का जब संघनन होगा या दोनों ये एक लग मिलके क्या बनाएंगे, पॉलीयूरेथेन। क्या बनाएंगे, पॉलीयूरेथेन। और निकलने वाला अणु क्या होगा आपका, यहाँ से भी आपका एच टू ओ निकलेगा, ठीक है, क्या निकलेगा, एच टू ओ। इनकी अगर हम बात करें यूज की तो कह रहा है पेंट फाइबर बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, ऊष्मा रोधक बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, तो याद रहेगा ना, पेंट फाइबर और ऊष्मा रोधक किसका, पॉलीयूरेथेन का, ठीक है, पॉलीयूरेथेन का। तो ये तो था आपका संघनन बहुलीकरण से आप क्या समझते हैं और उसके कुछ आपको एग्जाम्पल दे रखे थे, ठीक है, कुछ जो आपके बहुलीकरण थे उनका संघनन किस प्रकार से था और बहुलक कौन सा था और आपके एग्जाम्पल क्या है, निकलने वाला अणु क्या है, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है, और मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching, share the video, like कर दिया करो साथियों।